निर्गमन अध्याय चावतीस फिर यहवा ने मुसा से कहा पहली तक्तियों के समान पत्तर की दो और तक्तियां गढ़ ले तब जो वचन उन पहली तक्तियों पर लिखे थे जिन्हें तुने तो डाला वे ही वचन मैं उन तक्तियों पर भी लिखूंगा और बिहान को तैयार रहना और भूर को सिन्हे परवत पर चड़ कर उसकी चोटी पर मेरे सामने खड़ा होना और तेरे संग कोई न चड़ पाए बरन परवत भार पर कोई मरुष्य कहीं दिखाई न दे और न भेड़ वक्री और गाय बैल भी परवत के आगे चड़ने पाए बत्थर की विद्धो तक्तिया लेकर यहवा की आग्या के अनुसार सिन्हे परवत पर चड़ गए तब यहवा ने बादल में उतर के उसके संग वहां खड़ा होकर यहवा का नाम पचा किया और यहोवा उसके साम्य होकर यो प्रचार करता हुआ चला कि यहोवा यहोवा परमिश्वर दयालू और अनुख्रकारी कोप करने में धिरज्वंत और अती करुनामय और सत्य, हजारों पिढियों तक निरंतर करुना करने वाला अधर्म और अफराद और पाप का शमा करने वा वहां पित्रों के अधर्म का दंडर उनके बेटों बरन पोतों को और परपोतों को भी देने वाला है तब मुसा ने उर्तिकर पुत्वी के ओर जुकर दंडवत की और उसने कहा हे प्रभू यदि तेरे अनुग्रह की दुरुष्टी मुझ पर हो तो प्रभू हम लोगों के बीच में होकर चले ये लोग हटी ले तो है तो भी हमारे अधर्म और पाप को ख्षमा कर और हमें अपना निज्व भाग मान के ग्रहन कर उसने कहा सुन मैं एक वाचा बांता हूं तेरे सब लोगों के सामने मैं ऐसे आश्चर्य कर्म करूंगा जैसा पुत्वी पर और सब किंचतियों में कभी नहीं हुआд कोग सारे लोग दनिके बीच जैतो रहता है यहोग को देखेंगे क्योंकि जो मैं तुम लोगों से करने पर हूं वहां भ्ययोग यह काम हैं जो आगह मैं आज कैने देता हूं उससे तुम लोग मानने देखो मैं तुम्हरे आगे से एमोरी, कनानी, हित्ती, परीजी, हिव्वी और यवुसी लगों को निकावता हूँ, इसलिए सालधान रहे न, कि चिस तेश में तू जाने वाला है, उसके निवासियों से वाचा न बांदना, कहीं ऐसा न हो कि वह तेरे लिए फंदा ठेरे, बरन उनकी वेदियों को गिरा द दालना, और उनकी अशेरा नाम मुर्तियों को काट दालना, क्योंकि तुम्हें किसी दूसरे को इश्वर करके दंडवत करने की आज्या नहीं, क्योंकि यहोवा, जिसका नाम जलंशिल है, वह जलुठने वाला परमेश्वर है ही, ऐसा न हो कि तू उस तेश के निवासियों से वाचा बांधे, और वे अपने देवताओं के पीछे होने का वेविचार करें, और उनकी लिए बलिदान भी करें, और कोई तुझे नेवता दे, और तु भी उसके बलिपशु का प्रसाथ खाए, और तु उनकी बेटियों को अपने बेटों के लिए लावे, और उनकी पेटिया जो आप अपने देवताओं के पीछे होने का वेभिचार करती हैं, तेरे बेटों से भी अपने देवताओं के पीछे होने का वेभिचार करवाएं। पहलवठा मेरा है, और क्या बच्टा, क्या मेमना तेरे पशुर में से जो नर पहलवठे हो, वे सब मेरी ही हैं। और गधी के पहलवठे की संती मेमना देकर उसको छुडाना। यदि तू उसे छुडाना न चाहे तो उसकी गर्दन तोड़ देना। परंतु अपने सब करना। परंतु सात्वे दिन विश्राम करना। बरंत हल जोतने में और लवने के समय में भी विश्राम करना। और तू अठपारों का पर्व मानना। जो पहले लवे हुए गेहुं का पर्व कहलाता है। और वर्ष के अंत में बटोन का भी पर्व मानना। वर्ष में तीन एक भार तेरे सपुरुष इसराइल के परमश्वर प्रभू यहवा को अपने मुह दिखाए मैं तो अन्यजातियों को तेरे आगे से निकाल कर तेरे सिवानों को बढ़ाऊंगा और जब तु अपने परमश्वर यहवा को अपना मुह दिखाने के लिए वर्ष में तीन बार आया करे तब कोई तेरी भूमी का लालच न करेगा। मेरे बलिदान के लोहो को खमीर सही न चढ़ाना। और न पसह के पर्व के बलिदान में से कुछ दिहान तक रहने देरा। अपनी भूमी की पहली उपच का पहला भाग अपने परमश्वर यहवा के भवन में ले आना। बकरी के बच्चो को उसकी मा के दूध में न सिजाना। और यहवा ने मुसा से कहा ये वचन लिख ले। क्योंकि इन्ही वचनों के अनुसार मैं तेरे और इस्राइलियों के चालिस दिन और राद रहा और तब तक न तो उसने रूटी खाई और न पानी पिया। और उसने उस तक्यों पर वाचा के वचन अर्थात दस आग्याये लिख दी। जब मुसा साक्षी की दो तक्स्तिया हाथ में ले हुए सीने पर वसे उत्तर आता था तब यहवा के साथ बाते करने के कारण उसके चहरे से किरने निकल रही थी परन्तु वह यह नहीं जानता था कि उसके चहरे से किरने निकल रही है। जब हारुन और सब इस्राइलियों ने मुसा को देखा कि उसके चहरे से किरने निकलती है तब वे उसके पास जाने से डर गए। तब मुसा न उनसे बाते करने लगा इसके बाद सब इस्राइली पास आये और जितनी आग्याए यहवा ने सिनय परवत पर उसके साथ बात करने के समय दी थी वे सब उसने उन्हें बताई जब तक मुसा उनसे बात न कर चुका तब तक अपने मुह पर ओड़ना डाले रहा और जब जब मुसा भीतर यहवा से बात करने को उसके सामने जाता तब तब वह उस ओड़नी को निकंते समय तक उतारे हुए रहता था फिर बाहर आकर जो जो आग्या उसे मिलती उन्हें इस्राइलियों से कह दे दाता सो इस्राइली मुसा का चेहरा देखते थे कि उससे किरने निकंती है और जब तक वह यहवा से बात करने को भीतर न जाता तब तक वह उड़नी को डाले रहता था